अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएंगे एकदम Creamy और Cheesy Chicken Chatkhara Boti। बहुत ही मज़ेदार, एकदम चटखारेदार ये बनकर तैयार होती है। आप इसको एक बार बना लेंगे ना तो आपको इसको बार बार बनाना पड़ेगा क्योंकि ये हर किसी को बेहद पसंद आने वाली है और बनाना आसान भी बहुत है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम boneless चिकन लेंगे। एक से डेढ़ इंच के पीसेस लिए मैंने। एक टीस्पून इसमें नमक डालेंगे और एक टीस्पून डालेंगे कुटे हुए लाल मिर्च। साथ में आधा टीस्पून डालेंगे काले मिर्च का पाउडर और इसी के साथ दो टीस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट इसमें डाल देंगे। साथ में डालेंगे एक टीस्पून चाट मसाले का पाउडर और एक टेबल स्पून डालेंगे इसके अंदर मैदा और एक टेबल स्पून भर के डालेंगे कॉर्नफ्लावर। साथ में एक टीस्पून भर के नींबू का रस डाल देंगे और मिला देंगे इसको। और हाँ, साथ में इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च और हरा धनिया भी डाल देंगे और ख़ूब अच्छे से इसकी मिक्सिंग कर देंगे और ख़ूब अच्छी तरह से मिलाकर 10 मिनट के लिए इसको मैरिनेशन के लिए रख देंगे। 10 मिनट के बाद हमें मीडियम फ्लेम पर तेल को गर्म कर लेना है और जब तेल प्रॉपर गर्म हो जाएगा तब हमें इसमें चिकन के पीसेस एक एक करके ड्रॉप कर देने हैं। जब आप इसमें चिकन के पीसेस डाल दें तो एक डेढ़ मिनट के लिए इसको टच ना करें। जब ये अपना थोड़ा सा शेप ले लेंगे ना, थोड़ा सा मसाला इसके ऊपर स्टिक हो जाएगा, तब इसकी साइड को टर्न करते हुए हमें इसको फ्राई कर लेना है। हमें मीडियम फ्लेम पर पाँच से छः मिनट के लिए इसको फ्राई करना है क्योंकि चिकन के बहुत छोटे छोटे पीसेस हैं तो ये बहुत जल्दी गल जाते हैं, ये बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं। अगर आप इसको ज़्यादा देर पका देते हैं तो फिर चिकन का मॉइस्चर उड़ जाता है और ये चीवी सा हो जाता है, अकड़ सा जाता है। तो बस पाँच से छः मिनट फ्राई कीजिएगा, आपका चिकन एकदम परफेक्टली डन हो जाएगा, अंदर तक अच्छे से कुक हो जाएगा। और आप देख सकते हैं बाहर से कोटिंग भी कितने अच्छे से इसके ऊपर चिपक कर आई है। तो सेम मेथड से हमें दूसरा बैच भी फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पर चिकन को मैंने दो बैचेस में फ्राई किया था, तो अभी चिकन को साइड में रख देते हैं। अब उसी पैन में से मैंने तेल हटा दिया है और इसमें एक टेबल स्पून butter डाल देंगे या फिर आप देसी घी भी यूज़ कर सकते हैं। अब बारीक कटा हुआ इसमें लहसुन डाल देंगे दो टीस्पून और दो टीस्पून बारीक कटी हुई अदरक डाल देंगे और हरी मिर्च डाल देंगे एक से दो या फिर टेस्ट के हिसाब से और थोड़ा सा इसको फ्राई कर लेंगे, बस इतना कि लहसुन अदरक थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, रंग नहीं बदलना है, सिर्फ सॉफ्ट कर लेना है। और जब इस तरह से लहसुन अदरक सॉफ्ट हो जाएगा, हमें इसमें आधा कप डाल देनी है फ्रेश क्रीम या फिर आप दूध के ऊपर जो जमी हुई मलाई होती है ना वो भी यूज़ कर सकते हैं। और वन बाय फोर कप दूध भी इसमें डाल देंगे और खूब अच्छी तरह से इसकी मिक्सिंग कर देंगे। अभी गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम रखा हुआ है। अब इसमें दो चीज़ के क्यूब्स भी मैं डाल रही हूँ, अमूल चीज़ क्यूब डाल रही हूँ। आप कोई से भी चीज़ का यूज़ कर सकते हैं, प्रोसेस वगैरह या फिर चीज़ स्लाइस वगैरह। और लो फ्लेम पर इसको हमें मेल्ट कर लेना है। जब चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगी, एक चौथाई चम्मच इसमें नमक डालेंगे, आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे और बस एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। क्योंकि butter और चीज़ में भी नमक होता है तो नमक थोड़ा सा संभल कर डालेगा, कम डालिएगा।
वरना फिर ज़्यादा हो सकता है। और बस जब सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाएगा ना, हमने जो चिकन फ्राई किया हुआ है वो हमें इसमें डाल देना है और खूब अच्छे से इसके मिक्सिंग कर देनी है। बस इस पॉइंट पर हमें गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देना है क्योंकि अब हमें इसकी कुकिंग नहीं करनी है। सिंपली ये जो चीज़ी सॉस है ना, इसको चिकन के ऊपर कोट कर लेना है। तो बस आप देख सकते हैं खूब अच्छे से कोट हो चुका है सॉस चिकन के पीसेस पर। अब हरे धनिया से इसको गार्निश कर लेंगे और आप इसको गर्मा गर्म सर्व कीजिएगा, जिससे कि जो चिकन है वो क्रिस्पी रहेगा और चीज़ भी जो है ना वो ड्राई नहीं होती है क्योंकि ठंडी होकर थोड़ी सी सूख जाती है चीज़। तो एकदम गर्मा गर्म आप इसको सर्व कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त हमारी ये Cheesy Chicken Boti बनकर तैयार हुई है। ये बहुत टेस्टी बनती है, एक बहुत ही मज़ेदार चिकन स्टार्टर है। आप इसको एक बार बनाएं, आपको ये बहुत पसंद आने वाला है। और जो चीज़ लवर्स है ना उनके लिए तो ये एक ट्रीट की तरह है, बहुत अच्छा लगने वाला है आपको। तो बस ये आसान और मज़ेदार सी चिकन की रेसिपी को आप ट्राई ज़रूर करें और मुझको अपने फीडबैक्स भी ज़रूर दें कैसा बनकर तैयार हुआ आपका ये चिकन स्टार्टर। उम्मीद करती हूँ आपको रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।